कॉल आएगा। जब हम आज के पाँच छः साल पहले कंगाल थे, मेरे पास पाँच सौ नहीं रहता था अकाउंट में, कोई कॉल नहीं आता था, कोई लोन लेने के लिए कोई नहीं हमको कॉल करता था, एक बंदा नहीं कॉल करता था। अब रोज लोन के लिए सर क्रेडिट कार्ड ले लीजिए, काहे का क्रेडिट कार्ड चाहिए नहीं हमको, क्या करेंगे क्रेडिट कार्ड हम, सब फंसाने का तरीका। तो डिक्लाइन हो रहा है। अब उसको हम सर्वेलांस भी नहीं करा सकते। मेरा यूट्यूब चैनल हैक हो गया था, कहाँ से हैक किया, रशिया से हैक कर लिया था कोई, अब उसको हम क्या करें बताइए, उस पर सजा भी उसको कैसे दिलाएं हम। तो सर्वेलांस की जो कैपेसिटी है, क्योंकि इंडियन बॉर्डर में ही ना इंडिया की सरकार सीमित है, वो भी संसाधन सीमित है। तो ये सब चीज़ें आई होप आपको समझ में आया होगा। तो हमने आज सोशियोलॉजिकल लिबरलिज्म कर लिया और हमने आज क्या कर लिया, आ, ये वाला लिबरल इंस्टीट्यूशनलिज्म। कल इंटरडिपेंडेंस करेंगे, ट्रेडिंग स्टेट का गोल्डन आर्चेस थ्योरी करेंगे, फंक्शनलिज्म करेंगे, ये तो पढ़ाया हुआ है, कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस करेंगे और नियो लिबरलिज्म खत्म हो जाएगा। क्विज देंगे, जितना पढ़ा है उसी में से आप लोग करिएगा, ओके। कल तक हम भेज देंगे। आई होप सबको समझ में आ गया होगा, लेक्चर पसंद भी आया होगा। और प्लीज़ सीखिएगा, एग्जाम निकालना नेट निकालना बड़ा बात नहीं होता, हम फिर से बता दे रहे हैं, क्योंकि नोट्स पढ़ लीजिएगा तो उससे भी नेट निकल जाता है, कोई बड़ा बात नहीं है आपकी नेट निकाल लिए। बट बात यह है कि आप नेट निकालने के बाद बाद में टीचर प्रोफेसर बनेंगे तो आपका इज्जत कितना होगा। आपका स्टूडेंट ऐसा तो नहीं कि पीठ पीछे गाली देता है आपको कि अरे इसको कुछ नहीं बुझाते, इसको कौन प्रोफेसर बना दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए आपके साथ, क्योंकि हर एक कॉलेज का यही स्थिति है। कुछ ऐसे प्रोफेसर हमारे यहाँ भी थे, एक प्रेम सर करके है डीयू में, क्या पढ़ाते हैं क्या नहीं भगवान जाने, क्या बोलते हैं वही जाने, कुछ नहीं समझ में आता था। तो उनका क्लास करते थे और मन में तो गाली बहुत देते थे, बर्बाद कर देते थे समय। दो दो घंटा का क्लास होता है डीयू में, और जाके बैठे रहो बैठे रहो तो ठीक है कि, और उस समय तो हम लोगों का क्लास सत्यकाम भवन में शिफ्ट भी नहीं हुआ था, उस समय हम लोग अपने उसमें करते थे, डिपार्टमेंट ऑफ POLITICAL SCIENCE में। अब तो उसका एसी वेसी लास्ट लास्ट में खराब हो गया था, बहुत प्रॉब्लम था उसमें। तो इसीलिए नॉलेज के लिए भी पढ़िएगा, ऐसा नहीं कि नेट निकालिए जेआरएफ निकालिए तो बहुत बड़ा तीर मान लिया, ऐसा कुछ नहीं है। मे बी अगर नॉलेज रहेगा तो आप घर बैठे बैठे भी आपको बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे। आप मे बी कोई यूरोप की यूनिवर्सिटी में आप यहाँ से वर्क फ्रॉम होम कर सकें। अब नॉलेज रहेगा तब ना, आपको पता रहेगा अमेरिका का रिलेशन फॉरेन पॉलिसी, तब ना पढ़ाएगा, वरना क्या पढ़ाएगा, इंटरव्यू ही नहीं क्वालिफाई कर पाएगा। अमेरिका में एक असिस्टेंट प्रोफेसर बनता है ना तो उसका जॉब फिक्स नहीं होता है। एक्चुअली मैं जो करता हूँ, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं हूँ अमेरिका में, लाइक यहाँ वर्क फ्रॉम होम में। यहाँ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे एक ड्यूक यूनिवर्सिटी, अमेरिका में बहुत प्राइवेट यूनिवर्सिटी और बहुत पैसा है, बहुत अमेरिका में पैसा है, तो कम से कम उसमें हंड्रेड के आसपास में स्टूडेंट है POLITICAL SCIENCE का अंडर ग्रेजुएट कोर्स में, मतलब जिसको बैचलर हम लोग कहते हैं। तो एक इसमें प्रोफेसर होता है, सीनियर, एक एसोसिएट प्रोफेसर होता है और एक होता है असिस्टेंट प्रोफेसर। ये लोग का सैलरी बहुत ज़्यादा होता है। मैंने असिस्टेंट प्रोफेसर का अमेरिका का सैलरी मान के चलिए कि एक साल का आपको डेढ़ लाख डॉलर मिलता है। डेढ़ लाख डॉलर मतलब एक करोड़ कुछ लाख हो गया। ये एवरेज सैलरी हम बता रहे हैं। और ये लोग जो प्रोफेसर है ना बड़ा बड़ा, ये लोग को तो चार लाख डॉलर के आसपास में मिलता है, चार पाँच करोड़ रुपया साल का। अब एक आपका यहाँ प्रावधान है। अब देखिए, इंडिया से जो पढ़ा लिखा है, जो इंडिया से पीएचडी किया है, वो कोई गवर्नमेंट कॉलेज में अमेरिका में नहीं बन पाएगा प्रोफेसर, क्योंकि आपको वहाँ का डिग्री चाहिए। बट प्राइवेट माने कॉलेजेस में बहुत मौके होते हैं, आप मे बी फ्यूचर में असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाए, मे बी एसोसिएट प्रोफेसर बन जाए। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इंडिया से बैठ के एक आपका होता है इंस्ट्रक्टर का पोस्ट। इंस्ट्रक्टर क्या होता है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर के नीचे जो है ना, ये आपके 20 से 25 इंस्ट्रक्टर होते हैं, 20 से 25 इंस्ट्रक्टर होते हैं। अब ये इंस्ट्रक्टर क्या करते हैं कि ये पर्सनल गाइडेंस, जैसे पाँच स्टूडेंट पर जो है ना एक इंस्ट्रक्टर होता है, वहां का रेशियो है, राइट। तो अगर 100 स्टूडेंट है तो आप देखिए 100 स्टूडेंट के लिए अगर इंस्ट्रक्टर अगर रखना पड़े तो कितना इंस्ट्रक्टर होगा, 20 इंस्ट्रक्टर होगा। और अगर 20 इंस्ट्रक्टर कोई अगर अमेरिका का बंदा को रखे तो अमेरिका में मिनिमम वेजेस एक्ट चलता है। अमेरिका में लगभग उसको ये 20 इंस्ट्रक्टर को अगर कम से कम वो दस हजार अगर महीना डॉलर भी सैलरी देना, तो आप समझ लीजिए कितना होगा, उसको दो लाख डॉलर देना पड़ जाएगा इंस्ट्रक्टर का फी, दो लाख डॉलर देना पड़ जाएगा एक महीना का बस। और जबकि साल भर का असिस्टेंट प्रोफेसर का फी होता है डेढ़ लाख डॉलर। तो अमेरिका का इंस्ट्रक्टर रखेगा, वही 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 काम चल रहा है जैसे इंडिया के लोगों को क्लर्क रखते थे ना ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाले, क्योंकि इंडिया वो लोग सस्ते में काम करते थे। ब्रिटेन से क्लर्क लेकर आएगा तो ज्यादा में काम करेगा, महंगा में, राइट। बट बाहर से लेकर आएगा तो सस्ते में काम करेगा। वो लोग हम लोग को क्या करता है, पांच स्टूडेंट दे दिया, इन लोगों को हेल्प करना है उसके रिपोर्ट लिखने में या कुछ कॉन्सेप्ट उसको वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में नहीं समझ में आया या होमवर्क में, तो ये पांच स्टूडेंट का आपको मदद करना है। मैक्सिमम आपको पंद्रह घंटे काम करना है और आपको दिए जाते हैं काट वाट के पंद्रह सौ डॉलर के आसपास में महीने के, जो कि ठीक ठाक रकम होता है इंडिया के हिसाब से। मुझे कोई घाटा नहीं है इससे, अगर मुझे घर बैठे बैठे मिल रहा है तो मैं, मुझे क्या दिक्कत है इस बात से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन उसको कितना फायदा हुआ आप सोचिए तो, उसको जहां दो लाख डॉलर सालाना पे करना पड़ता, उसने बीस इंस्ट्रक्टर रख रखा है, तो उसको अब कितना पे करना पड़ा, तो अब उसको पे करना पड़ा कहाँ, उसको मिनिमम दस हजार डॉलर पे करना पड़ता एक बंदे को, एक बंदे को, एक इंस्ट्रक्टर को, अगर वो अमेरिका का इंस्ट्रक्टर रखता। वो इंस्ट्रक्टर रख रखा है थाईलैंड का, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, इंडिया का है कोई, थाईलैंड का है कोई, फिलीपींस का है कोई, मलेशिया का है, जो POLITICAL SCIENCE में अच्छे हैं, जिसका ठीक ठाक डिग्री है, जिसका कुछ क्वालिफाइड एग्जामिनेशन रह चुका है अपना पास्ट में, तो वो लोग को सस्ता में रखा है और हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है। अरे भाई हमको पंद्रह सौ डॉलर दो ना, हमको हजारे डॉलर दो ना, हमको क्या जा रहा है, हमको पैसा काटता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या है, आप लोग को जैसे पढ़ाते हैं उसको भी पढ़ाना पड़ता है, कम ही पढ़ाना पड़ता है इससे।
फायदा है। तो ऐसा भी आप काम कर सकते हैं। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या है, आप अगर एक इंस्ट्रक्टर भी बनते हैं ना, तो आपको छह महीना में आपको अपने क्रेडिबिलिटी को साबित करना पड़ेगा। Your job job is not fixed. आप एक गवर्नमेंट प्रोफेसर भी बने, इंडिया में क्या होता है, आप एक बार गवर्नमेंट प्रोफेसर बन गए, फिर आप कौटिल्य भूल जाइए, आपको मैकियावेली कुछ नहीं बुझाता है, आपको कोई निकालने वाला नहीं है। आप हो गए प्रोफेसर तो आप हो गए मिस्टर प्रोफेसर साहब, अमेरिका में से नहीं चलता। आप गवर्नमेंट असिस्टेंट प्रोफेसर भी हैं तो अगर छह महीने के अंदर अगर कोई आप नया रिसर्च करके नहीं दिखाइएगा ना, तो आपको वहां से डिसकंटिन्यू कर देगा। आपको उसको प्रूव करना मतलब करता रहना पड़ेगा that I am meritorious, I am continue, मतलब कन, जो कंटिन्यूअसली है मैं एक अच्छा काम करके दिखा रहा हूँ। तो मुझे छह महीने में बार बार एक सिनॉप्सिस और एक रिसर्च सबमिट करना पड़ता है। अगर मैं अपना नया आइडिया नहीं दूंगा, अगर मैं अपडेटेड नहीं रहूंगा, मुझे छह महीना का एकवा दिन में भगा देंगे, और मुझे क्या किसी को भगा देंगे। ये ऊपर वाले जो सीनियर प्रोफेसर साहब हैं, इनकी भी नौकरी नहीं है पक्की अमेरिका में। अमेरिका में ऐसे नहीं कि एक बार तुम बन गए तो बन गए, ऐसा नहीं होता है। वहां आपको प्रूव करना पड़ता है अपने आप को कि नहीं आप हैं उस लायक, आप नहीं है तो क्या कीजिएगा फ्री में पैसा लेके, क्या कीजिएगा फ्री का पैसा, आपको देगा ही नहीं कोई। और आप तुलना कीजिए इंडिया में जैसा होता है, इंडिया में प्रोफेसर्स लोग जितनी सैलरी लेते हैं और कितना जानते हो कितना पढ़ाते हैं, अमेरिका में ऐसे नहीं काम चलता। अमेरिका में मेहनत करना पड़ता है, खून पसीने का कमाई होता है। ओके, तो ये कुल मिलाकर तो नॉलेज रहेगा तो मे भी आप लोग फ्यूचर में कर सकें। इंस्ट्रक्टर का आप वैकेंसीज आता है वेबसाइट में, ऑफिशियल वेबसाइट अमेरिका में भर के देखिए, मे बी कॉल आ जाए कहीं से। मैंने आठ दस जगह भरा था, ऐसी सोच के नहीं आएगा तो किस्मत लेके जाएगा मेरा, कुछ नहीं करेगा, नहीं आएगा नहीं आएगा, जैसे जी रहे जिएंगे, आ गया तो ठोब तो उसमें भी ठीक। तो दस जगह में से एक जगह आया, यूनिवर्सिटी सौ गो है प्राइवेट वाला, नहीं आता एक जगह से तो हम सौ में अप्लाई करते दस दिन में, कहीं ना कहीं तो रख ही लेगा ना। आप दुकान खोल के रखे हैं तो कोई ना कोई तो कस्टमर आएगा ना सामान खरीदने। तो यही कॉन्सेप्ट है। एक मेरा टीचर थे, ट्वेल्थ क्लास में मैथ्स पढ़ाते थे हम लोगों को, कहते तो उसको एक बोल दिया स्टूडेंट कि आप अच्छा नहीं पढ़ाते हैं, तो एक ही लाइन बोले कि देखो बाबू तुम नहीं भी पढ़ोगे अगले बार से, चिंता मत करो, दुकान है ना, दुकान में तो कस्टमर आएगा ही, तो दुकान में तो कस्टमर आता ही है, तो इतना सारा यूनिवर्सिटी दुकान है ना, तो कोई ना कोई तो हमको काम पर रख ही लेगा, कोई ना कोई तो रखेगा ही। तो इसी तरह से काम करता है। तो नॉलेज बिल्कुल रखिएगा, ऐसा नहीं कि नेट निकाल लियो पता चला कुछ नहीं बुझाता है, क्योंकि बहुत अपॉर्चुनिटी है इस फील्ड में भी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से चीज़ें चलती है। I hope अब आठ दस हो गया, अब क्लास एंड करते हैं, काफ़ी ज़्यादा बोरिंग भी हो गया होगा। I hope आप लोगों को नया चीज़ सीखने के लिए मिला होगा और आप लोग ठीक से पढ़ रहे होंगे। और प्लीज़ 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 नॉलेज लीजिए, है ना, रटिए उटिएगा नहीं, रटी मतलब रटना is part of the UGC NET preparation. अब मैं आपको बुक बताऊंगा तो आप कैसे नहीं बुक याद करेंगे किसी थिंकर का। You have to learn that, there is no option at all. But that is not just what UGC NET is meant for. UGC NET is meant for the assistant professor. You must be capable of being an assistant professor. You must have some knowledge to teach to some students. ऐसा नहीं कि आप देश के फ्यूचर के साथ आप गद्दारी कर रहे हैं, वो बड़ा अपने आप में देशद्रोह का काम होगा शिक्षा में। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद। आप दिन का आप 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 सबको गुड नाइट, सबको thank you, सबको प्रणाम। ठीक है ना, मिलते हैं अगले क्लास में, परसों दिन मिलते हैं। क्विज सबको ही दीजिए, okay, very important for you all. Quiz सबको ही दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्लास में। Bye everyone, have a have a great great night ahead.